हेलो दोस्तों, Shubham ki rasoyi में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम बनाने वाले हैं gajar se Malpua, विटामिन और मिनरल से भरा मालपुआ। आप लोग देख सकते हैं, जिसके लिए मैंने 250 ग्राम गाजर लिए हैं, इसे कट कर लिए हैं। अब एक मिक्सी के जार में इसे ग्राइंड कर लेंगे। पतला स्मूथ बेटर बनाना है। इसमें हमने 1 कप दूध ऐड किए हैं। इसमें 2 इलायची ऐड करेंगे और इसका बेटर बना लेंगे। ढक्कन लगा करके इसे स्मूथ सा बेटर बना लेंगे। आप लोग देख सकते हैं बेटर हमारा तैयार हो गया है बन करके। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं सबसे पहले आप तक पहुंचे। चलिए हम अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। एक बड़ा सा बाउल लेंगे, उसमें हमने ऐड किए हैं 1 कटोरी Suji, 1.5 कटोरी maida. वजन के हिसाब से हमने 150 ग्राम Suji और 200 ग्राम maida यूज किए हैं इसमें। और इसमें आधा कटोरी चीनी ऐड करेंगे। गाजर में भरपूर मात्रा में विटामिन मिलता है, जिसमें पोटेशियम, फाइबर, कैल्शियम और आयरन जैसी विटामिन मिलता है। इसीलिए जो बच्चे गाजर नहीं खाना पसंद करते हैं उनके लिए सही ट्रिक है। आप इसे ग्राइंड करके इसे मालपुआ वगैरह डिश बना सकते हैं। आप लोग भी ट्राई करें। और Suji में प्रचुर मात्रा में प्रोटीन और फाइबर मिलता है, तो आप लोग ऐसे विटामिन्स वाले मालपुए बना करके अपने फैमिली में खिलाइए और तारीफ़ें बिटोरिए। मैंने इसमें गाजर ग्राइंड किया हुआ था वो ऐड कर दी हूँ। और ग्राइंडर में 1 कटोरी हमने दूध ऐड की थी, उसे साफ़ करके उसे भी ऐड कर ली हूँ। आप लोग देख सकते हैं। इसमें हमने 1 पिंच बेकिंग सोडा ऐड किए हैं। अब इसे हम फेंट लेंगे।
इसमें आप ड्राई फ्रूट्स वगैरह भी डाल सकते हैं, जैसे कि नारियल बुरादा वगैरह, बट मैं नहीं ऐड की हूँ क्योंकि जो नेचुरली गाजर का टेस्ट इसमें आएगा, इसलिए आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं बादाम वगैरह भी इसी में पीस करके आप लोग ऐड कर सकते हैं, बट मैं नहीं की हूँ। धीरे धीरे हम और दूध एक गिलास ऐड करेंगे। तकरीबन मेरा दूध इसमें लगा है 1.5 गिलास के आसपास। आप ऐसे ही मिक्स कर लें। बैटर हमारा थोड़ा सा गाढ़ा दिख रहा है, तो जो बचा हुआ दूध है उसे भी हम ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं कितना स्मूथ बन करके तैयार हुआ है हमारा बैटर। आप लोग भी अपने घरों में एक बार बना करके ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें इस होली। देख सकते हैं कितना स्मूथ बन करके तैयार हुआ है हमारा बैटर। अब इसे ढक करके हम 20 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ेंगे। 20 मिनट हमारा हो चुका है। अब हम एक कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। अगर आप लोग का बैटर गाढ़ा या थिक हो जाए 20 मिनट के बाद, तो आप इसमें थोड़े से और 2-4 चम्मच दूध ऐड कर सकते हैं लूज करने के लिए। तो आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, मैंने इसमें वापस से 2 चम्मच दूध ऐड की हूँ, जो कि मैं शूट नहीं कर पाई। आप लोग देख सकते हैं हमारा बैटर कितना फूल करके ज़्यादा हो गया है। चलिए हम इसे तलना स्टार्ट करते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। मैं कढ़ाई में तेल गरम करने के लिए चढ़ा दी थी। देखिए अब इसमें हम कच्ची की मदद से एक एक करके सारे पुओं को तल लेंगे। ऐसे ही इस पे ऊपर से चम्मच से तेल गिराने से पुए या पूड़ी पे जल्दी फूलता है, गुब्बारे जैसा। आप लोग देख सकते हैं, और चिपक भी नहीं रहा है। आप ऐसे ही बैटर बना करके तैयार करेंगे तो आप लोग का भी ऐसे फैलेगा नहीं। आप लोग भी इसे बना करके ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं कि कैसा बना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें और सब्सक्राइब करें।
आप लोग भी अपने घरों में इस होली बना करके तैयार करें गाजर का ये मालपुआ। मैंने जो देसी गाजर होता है उसे यूज की हूँ। आप लोग को मार्केट में जो मिले उसे भी आप यूज कर सकते हैं। इसमें आप फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं अगर आप लोग को कलरफुल चाहिए तो, बट मैं इसमें फूड कलर यूज नहीं की हूँ। मुझे नेचुरल कलर पसंद है ज़्यादा, इसलिए आप लोग इसमें फूड कलर ऐड कर सकते हैं। इसे चाशनी के साथ भी बना सकते हैं। इसमें चीनी स्किप कर दीजिए और उसका चाशनी बना करके ऐड कर दीजिए। आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं अगर चाशनी वाला वीडियो आप लोगों को चाहिए तो हम उसे भी बना करके। हाँ, एक मालपुआ पकने में तकरीबन 5 से 8 मिनट का टाइम लगता है। मीडियम टू लो फ्लेम पे मैं बना रही हूँ। बीच बीच में ज़रूरत पड़ रहा है तो तेल अगर ज़्यादा लग रहा है कि हमारा ठंडा हो रहा है ऐसे, तो मात्र कुछ देर के लिए हमने हाई कर रही थी, फिर मैं लो कर दे रही थी, क्योंकि हीट भी चाहिए गुब्बारे जैसे फूलने के लिए। बीच बीच में मेरा बाबू आकर के हमको डिस्टर्ब कर रहा था। तो आप लोग देख सकते हैं कितने अच्छे फूले फूले से बन रहे हैं मालपुए।
हम ज़्यादा मालपुए न पकाएं, नहीं तो चिपकने का डर रहता है। एक अगर तल से ऊपर आ जाए तो इसे चम्मच की मदद से उसे साइड में कर लें, फिर दूसरा हम ऐड कर सकते हैं। तो ऐसे ही हम सारे मालपुओं को तल लेंगे। हमारा सारे मालपुआ तल चुका है, आप लोग आगे देख सकते हैं। अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए कितना अच्छा बन करके हमारा मालपुआ तैयार हुआ है। आप लोग भी इस होली ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके बताएं कि कैसा बना। देखिए हमारा मालपुआ, मैं इसे तोड़कर दिखा रही हूँ कितना जालीदार बना। कमेंट करके बताएं कि कैसा बना। Thank you दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। Bye bye, take care.